Hello everyone, welcome back to my channel DIVINITY TAROT 6 where truth exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है कि आपके Near Future में क्या लिखा है, ठीक है, आपको क्या रिसीव होने वाले हैं, ठीक है। तो इस विषय में हम चर्चा करेंगे। आप जानते ही हो कि मेरा जो कैंडल वैक्स रीडिंग्स होते हैं वो काफ़ी ज़्यादा खास होते हैं। वहाँ पे आपको बहुत ज़्यादा से ज़्यादा आपको क्लूज मिलेगा ताकि आपको पता चले कि ये रीडिंग आप ही का है। Okay, so let's get started. Timeless reading है, जेंडर न्यूट्रल रीडिंग है, मेल फीमेल सभी लोगों के लिए है, तो आप किसी भी वक्त देख सकते हो। But this is a general prediction, तो हो सकता है कि रेजोनेट करे, हो सकता है कि कुछ इन्फॉर्मेशन ना करे, तो जो कर रहा होगा प्लीज़ ले लेना, बाकी को जाने देना। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर ज़रूर करें और Instagram में फॉलो करें एंड डेफिनेटली thanks ज़रूर अदा करें। यूनिवर्स को कमेंट सेक्शन पे भी आप thanks universe लिखेंगे। Okay, so let's see, let's find out guys. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए Near Future में क्या है। ओके, मुझे यहाँ पे दिख रहा है साफ साफ कि आपका बहुत ज़्यादा अटैचमेंट है किसी चीज़ के ऊपर, किसी इंसान के ऊपर। हो सकता है वो आपके जॉब हो, हो सकता है वो आपके पास्ट रिलेशनशिप हो। मुझे लग रहा है आपके जो पास्ट रिलेशनशिप है ना, काफ़ी ज़्यादा जिस तरह से रिहर्सल होता है ना डांस का, डांस स्टेप्स का या कोई भी ड्रामा का, सो उस तरह से मुझे लग रहा है आप दोनों ने काफ़ी ज़्यादा फाइट किए हो। और यहाँ पे ना एल से यू बना है, सो ऑफ कोर्स बहुत ज़्यादा प्यार था आप दोनों में, म्यूचुअल अट्रैक्शन काफ़ी ज़्यादा था। बट इस तरह से क्या हुआ ना, फिर आप लोग बिछड़ गए, ठीक। आपके अंदर जो दर्द है उसको हील होना है अभी भी, और उनको भी बहुत ही ज़्यादा ही दर्द मिला है। बट यूनिवर्स आपको बोल रहे हैं जस्टिस आपको मिलेगा ही मिलेगा, यू डोंट वरी। कुछ लोग यहाँ पे मुझे लग रहा है कि सर्कुलर या कुछ ट्रायंगल शेप का इयररिंग्स पहने हुए हो, अगर फीमेल हो तो। किसी के कल्चर में हो सकता है कि I am just giving you clues, हो सकता है कि आपके बालों में आप लोग गजरा या फूल लगाते हो and that is a part of the custom. यहाँ पे वाई लेटर आ चुका है, टी लेटर आ रहा है, वी आ रहा है, यहाँ पे स्टार आ चुका है। सो ऑफ कोर्स आपके भाग्य में, आपके नसीब में जो आपको मिलने वाला है वो है very sweet and romantic relationship, जहाँ पे क्लियर अंडरस्टैंडिंग रहेगा एक दूसरे के साथ, जहाँ पे वो इंसान आपको बेहतरीन तरीके से समझेंगे। आपको इस तरह से हो सकता है कि कोई मुझे नहीं समझते हैं, या इस तरह से हो सकता है कि कोई मेरा दुख और दर्द को इतना डीपली फील नहीं कर पाते। नो, जिस वक्त इस रीडिंग को देख रहे होंगे, यहाँ पे मुझे फॉर्क दिख रहा है, हो सकता है। It may be possible that you are seeing this reading may be while eating food हो सकता है खाना खा रहे थे या खाना बन रहा है या टेबल पे बैठ के या डाइनिंग टेबल पे बैठ के देख रहे हो या टेबल आसपास है। यहाँ पे कोई yes seven number is formed okay seven is formed over here अगर हम बात करें आपके करियर में तो मुझे लग रहा है काफ़ी ज़्यादा फ्लेक्सिबल करियर ऑप्शंस आपके लिए आएँगे, जहाँ पे आप अपना बिज़नेस भी स्टार्ट कर पाओगे। और कुछ लोग यहाँ पे हो सकता है कि पार्ट टाइम जॉब्स भी करो, ठीक है, और आप लोग बिज़नेस भी करो। यहाँ पे एस लेटर भी आ रहा है। सो, आपके डेफिनेटली जो सोल आपके जो आत्मा चाहते हैं ना वही आपको करने चाहिए ना कि आपको सुनने चाहिए। मैं आपको जस्ट गाइडेंस दे रही हूँ। एक आपको मैं टेक्निक बता रही हूँ अगर आपको फॉलो करना है तो फॉलो करना वरना स्किप कर जाना ठीक है? यहाँ पे आपको यूनिवर्स मुझे दिख रहा है आपको बोल रहा अगर आपको समय मिलता है तो सुबह उठ के ना थोड़ा सा सनलाइट ठीक है एंजॉय करना एकदम सुबह सुबह एकदम अर्ली मॉर्निंग। और अगर आसपास फूल है तो उसको थोड़ा सा सूख लेना। मैंने आपको ये भी बताया है सोने से पहले आपको परफ्यूम्स ठीक है थोड़ा सा सूख लेना है and then you must go to sleep. इससे क्या होता है आपके जो शुक्र है शुक्र जो देवता है ना शुक्र जो हमारे चार्ट में होते हैं वो हमारे love you can say the wealth पैसा संपत्ति ठीक है हमारे मटेरियल वेल्थ लग्जरी इसका एक प्रतीक है शुक्रदेव। तो डेफिनेटली वो चीज़ आपके लाइफ में और बढ़ेगा। यहाँ पे मुझे कुछ ऑस्कर अवार्ड जैसा कुछ दिख रहा है। ओके ऑस्कर अवार्ड इसका मतलब ये है कि आपके लाइफ में अवार्ड्स आप डेफिनेटली रिसीव करोगे। आपका अप्रिसिएशन होगा। अवार्ड मैं नहीं बोल रही हूँ कि आपको ऑस्कर अवार्ड मिल जाएगा, हो भी सकता है। इम्पॉसिबल कुछ भी चीज़ नहीं है। ठीक है, जो ऑस्कर्स रिसीव किए हैं वो इंसानी है, एलियंस नहीं है वो। ठीक है, अभी लोग हंसेंगे कि ये क्या बोल रहे हो आप, ऑस्कर रिसीव करेंगे क्यों? जिन्होंने किया क्या वो कोई और इंसान थे, एलियंस थे क्या? नहीं थे ना, वो नॉर्मल ह्यूमन बींग्स ही थे, लेकिन उन्होंने मेहनत किया, कुछ अलग करके दिखाए। तो यहाँ पे भी अवार्ड आ रहा है, इसका मतलब है आप यूनिक होंगे तभी जाके आपको अवार्ड रिसीव हो रहा है, रिकॉग्निशन मिल रहा है, फेम आपका बढ़ रहा है। जो लोग आपको अंडर एस्टिमेट किया करते थे, जो लोग सोचे थे कि आप कुछ भी नहीं कर पाओगे, ठीक है, और आपको इग्नोर करते चले गए, आपको पता भी नहीं चला कि ये पर्सन आपको इग्नोर भी कर रहे हैं, तो उनको सब कुछ समझ में आ जाएगा। यहाँ पे कैप्रिकॉन है, मुझे लग रहा है कुछ लोग इस तरह से है कि आप लोग इतना ज़्यादा बातचीत भी नहीं करते सोसाइटी से या हो सकता है अपने फ्रेंड से, दोस्तों से, क्योंकि आपके मन में कुछ कमी है, इनकम्प्लीटनेस है, वो कंप्लीट हो जाएगा। Why are you worried about? कोई यहाँ पे बैठा हुआ है पैर इस तरह से करके, मतलब फोल्ड करके बैठे हुए हो अपना पैर, ओके। और आपके मॉम या आपके डैड आके कुछ बोल सकते हैं जब आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे, ज़रूरी नहीं, पर कुछ इंटरफेरेंस मुझे दिख रहा है, मे बी कुछ और कॉल आ जाए, इस तरह से हो सकता है। अगर आपका फ्यूचर में, ठीक है, मुझे लग रहा है यहाँ पे बहुत ज़्यादा सिम्बॉल्स बन रहे हैं जहाँ पे एक कम्युनिटी बन रहा है, मुझे लग रहा है आप खुद क्रिएट कर रहे हो। व्यूअर्स हो सकता है, सब्सक्राइबर्स हो सकते हैं, आपके फ़ैन फॉलोइंग हो सकते हैं, आपके आस पड़ोस वाले हो सकते हैं, कम्युनिटी के लिए आप काम कर रहे हो, निस्वार्थ होके आप काम कर रहे हो और आपको रिटर्न्स भी मिलते जा रहे हैं लगातार, अबंडेंस, ठीक है। अबंडेंस के तरफ जाने से पेनफुल सिचुएशन भले ही आता है, लेकिन अबंडेंस आपको मिल के रहेगा। जिस तरह से हम रास्ते पे जाते हैं ना, बम्प मिलता है, राइट, तो बम्प मिलता है लेकिन हम डेस्टिनी तक तो ज़रूर पहुंचते हैं। बम्प की वजह से कि हम रिटर्न आ जाते हैं, ये रास्ते में बम्प है बोल के हम रिटर्न आएंगे, no. We will adjust our car speed as per the bump. हमारी जो कार के स्पीड है उसको बम्प के हिसाब से हम एडजस्ट करेंगे, ना कि बम्प है वो और स्पीड बढ़ा देंगे, नो ना। तो हमारे सारे जो सिचुएशंस है एडजस्ट करके फिर हमें चलना पड़ता है। और बहुत ज़्यादा मुझे लग रहा है इम्पेशेंट हो रहे हो, आपको लगातार लग रहा है इतना दिन से हम वेट कर रहे हैं, कुछ खास तो हो नहीं रहा है, या पॉजिटिविटी, अरे माइंड को थोड़ा सा आप शांत करो, calm, cool and calm, and then definitely by miracle, मैं आपको बोल रही हूँ, आएगा ही आएगा। कुछ लोग डेफिनेटली आपके पास्ट वाले पर्सन बहुत तरीके अपना रहे हैं आपको मनाने के लिए, शायद आप इग्नोर कर रहे हो या मान नहीं रहे हो, क्योंकि वो भी दर्द में है। आप अगर आपको लगता है कि आपको जजमेंट नहीं मिल रहा है, जस्टिस नहीं मिल रहा है, कि उसको उसका कर्म का फल कब मिलेगा, इस तरह से मत वेट करना। सबको अपना कर्म का जो है ना वो फल मिल ही जाता है, जो भी जितना कर्म करता है। आपको बोलेंगे नहीं कोई कि मुझे मिल गया है, ओके, ऑल राइट, ओके। देखो किसी क्या है कि कोई किसी को हक कर रहा है यहाँ पे, सो ऑफ कोर्स एक बहुत, मैंने आपको पहले ही बताया था, एक रिश्ता जो आपके परिवार को भी संभालेंगे, इस तरह का रिश्ता आपको मिलने वाला है। खुद आप इंडिपेंडेंट बनने वाले हो आने वाले समय में, क्योंकि आपको अनुभव हो जाएगा कि दुनिया में जो भी किसी किस तरह से चला जा सकता है। हो सकता है कि आप बहुत ही बढ़िया दुनिया नहीं देखे हो, एक्सपोज नहीं हुए हो वर्ल्ड में रियलिटी से, ठीक है, होंगे वो आप, वो आप मतलब वाकिफ होंगे आप, कॉन्शियसनेस जिसको बोला जाता है, चेतना होगा आपका, धीरे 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 आप बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल होते जा रहे हो और यही आपको रास्ता दिखाते जा रहे हैं। स्पिरिट्स आप, आपके लिए बेस्ट चाहते हैं। अगर कोई दरवाज़ा आपके लिए बंद हो रहा है, यहाँ पे कॉलीफ्लावर दिख रहा है, गोभी का सब्जी हो सकता है आपके फेवरेट हो, या फ्लावर्स, कोई भी फ्रूट्स या वेजिटेबल्स आपको खाने चाहिए टू रिकवर, ओके, बिकॉज आपके हेल्थ हो सकता है अच्छे नहीं हैं। यहाँ पे बार बार मुझे दिख रहा है something, yes it's a cylinder, देखो गैस सिलेंडर, बट इस तरह से थोड़ा सा झुका हुआ। सो फूड का बहुत ज़्यादा यहाँ हो सकता है कि आप एक होटल खोलो या कैटरिंग इंडस्ट्री स्टार्ट करो, या घर से ही आप हो सकता है स्टार्ट करो कुछ innovative, maybe you make cakes और समथिंग लाइक दैट, ठीक है। और वो आपके आ, मतलब एडेड एडवांटेज होगा, आपकी ये हॉबी है, शायद वो आपको प्रोफेशन में आप बदल दोगे। यहाँ पे देखो, ओके, मुझे लग रहा है यहाँ पे कुछ उल्टा पैर जिस तरह से आ रहा है, कुछ नेगेटिव एनर्जीज है आपके घर में जिसको रिमूव करना आपको चाहिए। यहाँ पे एल लेटर है, फिर से वाई है, वी है, ओ है, एक्स है, ten ten number you can see often, okay, nine nine हो सकता है डबल नाइन या ट्रिपल नाइन आप देखो, ओके। मुझे लग रहा है आपके लिए ना भर भर के एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटी आ रहा है, शायद वो मैरिज के बाद हो या कोई ऑफिस ज्वाइन करने के बाद हो या स्टूडेंट बनने के बाद हो, whatever be it is, higher studies करने जा रहे हो, लर्निंग इंस्टीट्यूशंस में जा रहे हो, आपके लिए एडेड एडवांटेज भी है कि आपके फ़ायदा के लिए हो रहा है वो। जितना आप रिस्पॉन्सिबिलिटी लेते जाओगे उतना आप सीखते जाओगे और दुनिया से जो दुनिया का जो प्रोसेस है उससे वाकिफ़ होंगे और आपका तरक्की लिखा हुआ रहेगा। ऑफ कोर्स कुछ लोग अगर एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हो, that's the best way, competitive exams, government job, that's the best way. So of course practice that. Practice आप लोग शायद नहीं करते हो, इतना सोचते हो, बहुत ज़्यादा ओवर थिंकिंग मुझे दिख रहा है यहाँ पे। इतना ज़्यादा भाई ओवर थिंकिंग क्यों करते हो? यहाँ पे देखो ये इंसान है और उसके दो हाथ इस तरह से है, ठीक है। हो सकता है कि आप लोग प्रेयर्स करते हो इस तरह से या इस तरह से, जो भी है, कंटिन्यू योर प्रेयर्स, मेडिटेशन, ठीक है। कुछ साउंड अगर बहुत ज़्यादा प्लेजेंट साउंड सुनना है, यूट्यूब में काफ़ी ज़्यादा लाइट म्यूज़िक्स आते हैं, म्यूज़िक भी एक हीलिंग का काम करता है, बट वो डिपेंड करता है कौन सा म्यूज़िक आप सुन रहे हो, ठीक है। तो कुछ हीलिंग साउंड्स आप सुन सकते हो जो आपके माइंड, बॉडी एंड सोल के लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा होगा, उससे आपका तरक्की होगा। लिख लेना, क्योंकि आप खुश रहोगे ना, और जितना आप खुश रहोगे आपको इतना डिस्ट्रैक्शन फील नहीं होगा, आप अपने काम को कंसेंट मतलब कंसंट्रेशन से आप कर पाओगे, ठीक है। जो आपका लैकिंग था, मुझे लग रहा है यहाँ पे कोई लेडी है जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करने वाली है, चाहे आपके सिस्टर हो, चाहे आपके मदर हो, चाहे वो आपके वाइफ हो, या आपके आप खुद ब खुद खुद के मदद करोगे। Self help is the best help guys, okay.
अभी हम देखते हैं कि कितना दिन में और क्या क्या। यहाँ पे देखो फिर से यू आ रहा है। U letter is quite prominent over here. First letter, first name, middle name, last name हो सकता है आपके, आपके पर्सन के हो सकता है जिनके लिए आप रीडिंग देख रहे हो। किसी का यहाँ पे अश्लेषा नक्षत्र हो सकता है, ऑफ कोर्स अश्लेषा नक्षत्र हो सकता है। काफ़ी ज़्यादा दयालु होते हैं लेकिन थोड़ा सा मैनिपुलेटिव होते हैं, ज़रूरी नहीं बट मैंने इस तरह से सोचा। लोगों के लिए बहुत कुछ करते हैं ये लोग और अपना जो सक्सेस है उससे ही बढ़ता है उनका। अश्लेषा हो सकता है या हो सकता है कि मृगशिरा नक्षत्र हो। ओके, किसी का यहाँ पे हो सकता है सोमवार के दिन जन्म लिए हो, मंडे वाज that, या हो सकता है कि फ्राइडे, ठीक है, ऑल राइट। और देखते हैं क्या आ रहा है यहाँ पे। कुछ इस तरह से मुझे पैटर्न्स दिख रहे हैं कि आपके लाइफ में जिस तरह से आ, एक एक्सरे करने से या यस ऑफ कोर्स जिस तरह से हमें बॉडी के पार्ट्स अंदर तक दिख जाते हैं ना, उसी तरह से पूरी तरह से ट्रांसपेरेंट, ठीक है, आपको पूरी तरह से पता चल जाएगा क्या हकीकत है, क्या वास्तव है और क्या इल्यूशन है, क्या भ्रम है। कोई यहाँ पे मुझे लग रहा है रेगिस्तान से हो सकते हो, डेजर्ट से हो सकते हो, या डेजर्ट में आप जाने वाले हो, या आपके पार्टनर वहाँ पे रहते हैं। ट्रैवल करोगे बहुत ही ज़्यादा, बार बार आप अपने पैर को आगे बढ़ा रहे हो, यहाँ पे मुझे दिख रहा है। So you you want to do, you want to travel, you want to come out of your zone. मुझे लग रहा है आपको लग रहा है जहाँ पे आप प्रेजेंटली, ठीक है, रह रहे हो, वो एरिया या वो जगह आपके लिए बिल्कुल सुटेबल नहीं है, and you want to change the place. कोई मुझे लग रहा है आपको पाने के लिए कुछ भी हद तक जा सकता है, ठीक है। So quite lucky guys, maybe it's a new person, maybe it's an old person, I don't know, but it's there. Two of cups का एनर्जी आ चुका है यहाँ पे। सो फ्लेक्सिबल रिलेशनशिप्स, फ्लेक्सिबल, आप, आपको अपना बॉडी को भी फ्लेक्सिबल बनाना है, ठीक है। अपने फिटनेस के ऊपर ध्यान देना है, ध्यान देना है। एंड डेफिनेटली यहाँ पे देखो, यहाँ पे उस तरह सा कार्ड था ना जहाँ पे सीढ़ी था और एक गोल जैसा बना हुआ था उस कार्ड पे, मोनोलॉजी डेक पे, उसी तरह से आया। So this is your destiny, this is your destiny. Okay, काफ़ी ज़्यादा जीरो जीरो दिखेंगे आपको। यहाँ पे विश मांग लो। So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction and definitely please guide them in the right direction. उनके सारे विशेस को फुलफिल कीजिए।
अभी थोड़ा सा आप कर लो, फिर मैं तो आपको ओरेकल कार्ड से दिखा देती हूँ क्या क्या आपके लिए आ सकता है इन फ्यूचर। आई होप आपने कर लिया होगा। Okay, so I am moving it this side. Okay, so universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके लिए Near Future में क्या आने वाला है। What's coming in the near future for them. ये हवाएँ कुछ कह रही है, वो गाना सुन लेना, अभी चैनलाइज हुआ। ट्रूथ इज अनवील्ड, मैंने आपको क्या बताया था, सच्चाई का कोई भी अगर मुखौटा पहन के आपके सामने फेक बनने की कोशिश कर रहा है तो वो मतलब सच्चाई दिखाने की कोशिश कर रहा है कि लेकिन है तो बहुत ज़्यादा झूठा, तो वो डेफिनेटली आपको पता चलेगा। ये कोई भी हो सकता है, कोई भी हो सकता है आपके जीवन में। ओके, यहाँ पे है stay true and be in your power. अगर आप सच हो, ठीक है, आपने कुछ भी नहीं किया है तो आपको बहुत ज़्यादा पावर, अथॉरिटेटिव पोजीशंस ये सब मिलेगा। You will become independent and definitely people will appreciate. बहुत ज़्यादा लोग, ठीक है, आपका जिस तरह से नाम, आप अपने फैमिली का नाम रोशन करोगे। ओके, डेफिनेटली। यहाँ पे क्या है, portal of light. Wow, this is the sun. Okay, she glides on wings through time and space. तो आप उड़ोगे, उड़ान भरोगे डेफिनेटली। आपको किसी का परवाह भी नहीं होगा, आगे बढ़ते जाओगे अपने लाइफ में। डिवाइन सन चाइल्ड, देखो फिर से sun. Okay, so the divine sun child, you and your partner, आप और आपके पार्टनर के जो बच्चे होंगे ना, सो वो डिवाइन होंगे, वो काफ़ी ज़्यादा पावरफुल पर्सन होंगे वो, चाहे वो मेल हो या फीमेल हो, ठीक है, आप दोनों के कॉम्बिनेशन से, ठीक है, that is in your destiny, that is in your near future, इस तरह से होने वाला है, ठीक है। अगर आप इस रीडिंग को देख रहे होंगे, so definitely this is for you. So your child will be divine sun child, ठीक है, जिनके अंदर बहुत ज़्यादा क्षमता होगा, पावर होगा, ठीक है, प्रॉस्पेरिटी होंगे। Understood? So this is all about today's reading and definitely you will love it. And I hope if you have loved it, please do subscribe, share and do comment in the comment section. Till then, take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth exposes darkness and will always expose darkness. Thank you guys.